Hello everyone. So I am Himanshu Pariyar, your host and dost in P C Interview Prep series. और इस P C Interview Prep series में आज हमारे साथ एक और स्टूडेंट जुड़ रहे हैं for another experience on Balaji interview preparation. He has actually done it. Actual interview is over, G D is also over and W A T is also over. और इन सब के साथ सारा एक्सपीरियंस ऑल इन वन आपके सामने रखने वाले हैं हमारे एक और नए student. Please welcome. Good morning. चलो, तो रेगुलर क्लासेस से अब फ्री होकर फाइनली हम लोग फाइनल प्रिपरेशन आ चुके हैं और प्रिपरेशन के बाद एक्चुअल interview का प्रोसेस बताने वाले हैं। तो we'll start with first of all group discussion I guess, है ना? नहीं, ग्रुप डिस्कशन ही था सबसे पहले आपका। ओके, तो सबसे पहले इनको रियलिटी चेक के लिए बताइए एक बार कि आपका interview कब था, ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा रहा, और फिर हम one by one question.
Hello everyone, I am here to share my experience of Balaji uh, G D P I and the W E T. मैं आपको बताना चाहती हूँ कि uh, मेरा interview मतलब कल था, but it was very good throughout the throughout the session. I was very calm, confident and which has helped a lot. First round was the G D round, then the it was uh, P I round and then it was for W E T.
VAT क्या होता है एग्जैक्टली, अगर आप एक्चुअल स्टूडेंट जानना चाहें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैट क्या होता है, please tell us.
W E T is actually a written exam जिसमें आपको कोई टॉपिक दे दिया जाता है और आपको उस पर uh, लिखना होता है। It's around one thousand words.
हमारे कुछ अर्लियर interview के एक्सपीरियंसेस जो बच्चों ने बताए हैं, वैट लिख के भी होता है कि आप पेपर उस पर दिखा सकते हैं, फोटो खींच कर स्कैन कर कर डॉक्यूमेंट भेजना होता है आपको, या फिर ऑनलाइन का वैट टाइपिंग टेस्ट भी होता है। तो it's no more a writing, नाम का राइटिंग एप्टीट्यूड टेस्ट है और अब वो टाइपिंग टेस्ट भी बन चुका है, तो उसको मुझे लगता है टैट बोल देना चाहिए, है ना। uh, चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन बाय क्वेश्चन, जो कि ज़्यादा जानना चाह रहे हैं स्टूडेंट्स कि सबसे पहले जीडी जो आपने फेस किया था कल सुबह, उस जीडी के बाद ही आपका पीआई भी हो गया था interview. First of all first of all G D कैसा रहा, क्या उसमें कुछ सरप्राइजिंग एलिमेंट्स थे? जैसा हम सुनते हैं जीडी बहुत भयानक होता है, खतरनाक होता है, ऐसा कुछ था या it was comfortable? Topics भी बताइए आप।
मैं बस ये बोलना चाहती हूँ कि जैसे हमारा नॉर्मल जीडी होता है जिसमें काफ़ी डरे हुए होते हैं हर चीज़ को लेके कि क्या टॉपिक आएगा, हम बोल, बट ये इस टाइम जो मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था was very very good because Mister Augustine was present there. हमें सबसे पहले मूवीज़ एंड वेब सीरीज़ का टॉपिक दिया था, इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कंफर्टेबल नहीं थे टॉपिक के साथ, तो uh, उन्होंने टॉपिक चेंज कर दिया था into the Indian economy. He asked from the students itself like which topic they are comfortable with. So few of them has said Indian economy, so everybody agreed to that and the G D was started on that only.
G D as in extempore sessions types था। जैसे उन्होंने हमें टॉपिक दे दिया था इंडियन, हमें पूरा जितना भी हमारा नॉलेज था have to put it, जितना मतलब हम लोग बटर करके हम उस चीज़ को प्रेजेंट कर सकते हैं, हमें प्रेजेंट करना।
चलो, तो इन्होंने माइक मुझे वापस हैंड ओवर करा, मतलब इनके पॉइंट्स तो क्लियर हो, आप तक पहुँचे कि नहीं? जीडी, रेगुलर जीडी बिल्कुल नहीं, एक्सटेम्पोर बेस जैसे वन वन टाइम सबको बोलने का मौका दिया गया, और समराइज किसने किया है? मॉडरेटर खुद ने, Augustine, right? Group discussion का पहला टॉपिक में ये लोग कंफर्टेबल नहीं, that was O T T versus ऐसा ही movie versus web series, right? ऐसा ही कुछ टॉपिक है जो उन लोगों ने अवॉइड किया है। And the second topic that have दिया what is quite naturally Indian economy. ये ऐसे टॉपिक्स एम बी ए वालों से मोस्टली या एक्सपेक्ट किए जाते हैं। इनके आर्ग्यूमेंट्स हम लोग थोड़ा सा जानते हैं, इन्होंने क्या क्या बोले, और उसके बाद में जो इनका पी आई स्टार्ट हुआ उसमें क्या ट्रांजिशन रहा, मतलब डायरेक्टली सब पैनलिस्ट के साथ डायरेक्ट पी आई स्टार्ट हुआ या वन बाय वन सुनते हैं।
प्रोबेबली uh, एक एक ग्रुप में नाइन स्टूडेंट्स थे। हम लोगों को अपना अपना नॉलेज पुट फॉरवर्ड करना था। uh, जैसे कि मैंने अपने फ्यू डेज बैक क्लासेस में ही इंडियन इकोनॉमी पढ़ा था, तो it has helped me a lot. My mentors were present throughout the session, तो their mentorship helped me a lot. Um, uh, apart from this, I wanted to share कि uh, उसके बाद उन्होंने खुद ही कंक्लूड, उसमें से उन्होंने खुद ही क्वेश्चन पूछा, and then we were uh, like he asked the answer from all of us. He asked the answer from all of us, and then he asked the question again, and then we have to answer it.
Take a note students, G D में जब वन बाय वन उन्होंने आंसर सबमिट किए हैं, उसके बाद उन्होंने वेटिंग रूम में भेज दिया इनको और वन बाय वन interview शुरू होता है। ये ऑलमोस्ट मॉर्निंग के सेशंस के बाद ही हुआ है, जीडी के बाद। और interview में अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, क्या क्वेश्चंस थे। सबसे पहला क्वेश्चन क्या था, वहीं से अपनी जर्नी शुरू करिए, हमारे जो व्यूअर्स हैं वो जानना चाहेंगे।
Five minutes wait करने के बाद लॉबी में मेरा पर्सनल interview था, जिसमें my first question was on my name itself, like what does your name signifies. You need to tell everything about the name. Apart from this, the question, uh, the another question was from my hobby. Once I told my hobby, uh, she has gone deep inside, uh, inside that. What does this signify? How could it? How you can say that this is your hobby? Is it in profession? For the question, the basic questions were.
नाम से शुरुआत हुई है, नेम का मीनिंग आप लोग सब तैयार रखिए अपना, क्योंकि हर नाम का कोई ना कोई मीनिंग होता है। For example, my name is Himanshu and that means चंद्रमा भी होता है, क्योंकि हिम का अंशु, हिम का एक पार्ट होता है, that's why तो चंद्रमा भी बोलते हैं। तो ऐसे आप सबको अपने अपने नेम की मीनिंग्स पता होने चाहिए, राइट। और इसको ह्यूमरस पॉइंट ऑफ व्यू पे भी बोल सकते हो। जब आपसे पूछा जाता है कि what does your name signify, sir मैं बहुत ज़्यादा ठंडा किस्म का हूँ, very cool guy because people call me him का टुकड़ा, राइट। तो ऐसा कुछ ह्यूमर फैक्टर आपके साथ होना चाहिए। रही बात इनके मीनिंग, हॉबीज़ में चले गए और हॉबीज़ में they actually dived into the cascading questions of hobbies back to back. और उसके बाद में क्या आपसे कुछ ऐसा पूछा गया जो कि एच आर राउंड के अलावा, जैसे कोई जी के क्वेश्चंस, कुछ must know G K type questions?
उन्होंने एक्चुअली uh, जो डे न्यूज़ था वो पूछा कि what was the most important day news of the India as well as of the world. तो need to tell about the two two news. तो एक्चुअली मैंने पढ़ लिया था मॉर्निंग में, so help.
तो हम लोग यहाँ पे डेली स्टूडेंट्स को बोलते रहते हैं डेली न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस देखते रहो, और वो नहीं देखते हैं, we know that, बोलना हमारा कर्तव्य है, तो हम उनको न्यूज़ भेज भी देते हैं। तो कल कुछ अच्छी अच्छे न्यूज़ आए थे न्यूज़पेपर्स में, I forwarded them to her and उसमें से शायद कुछ काम आए गए हैं। What was the news if you remember?
It was about the president. Uh, One is of the president, her resignation, and the another one is of the uh, the sports news.
Ardern कल न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर जो लाइन अनाउंस करती है फैमिली फर्स्ट इश्यूज़ की वजह से, and that was a good thing कि इन लोगों ने वो पढ़ लिया फाइनली। ये चीज़ हमारे लिए फ़ायदेमंद रही। फाइनली आते हैं वैट पे। तो पी आई हो गया है, जी डी हो गया है, वैट राइटिंग एप्टीट्यूड टेस्ट जो आज सुबह हुआ है आपका शायद, राइट? क्या टॉपिक था उसमें ज़रा बताइए, was there any option और not, and finally आपने क्या क्या लिखा उसमें?
आज मॉर्निंग में मेरा वेट था, which is of आज मेरा मॉर्निंग में वेट था which is of twenty minutes. Twenty minutes were provided to me. Two topics were there. The first one is uh, the famous quote of the Atal Bihari, uh, the Atal Bihari Vajpayee, like India was earlier was in golden bird, can it be now as well? First one uh, was this, and the another one was uh, eight hours of sleep and eight hours of uh, school college. What valuable you can do in the rest eight hours. The choice was uh, all ours. The ball, uh, the ball is in our court. Which topic?
तो इनके पास दो टॉपिक आए हैं और इन्होंने दोनों टॉपिक में आपको बताया कौन कौन से आंसर्स है, ये सोच सकते थे, आपको भी सोचने हैं। कमेंट बॉक्स में अगर हम लोग कुछ मिस कर जाएंगे तो हम ज़रूर टाइप कर देंगे आपके लिए रिमेनिंग आंसर्स। बट इन टॉपिक्स में आपने कौन सा चूज़ किया, we are curious to know.
I have chosen for the first one because of the history. Second one जो था वो मतलब उसमें आपको काफ़ी अपना वैल्यूएबल इनपुट देना चाह uh, देना था। अनटिल एंड अनलेस आप अपना बेस्ट uh, देते हो तो अनटिल एंड अनलेस आप अपना बेस्ट नहीं देते हो तो you are not selected, because उस uh, उस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए कंपटीशन बहुत था। क्योंकि अगर आपने कोई ऐसा पॉइंट रख दिया जो कि वैल्यूएबल नहीं है, that will surely uh, drop down your marks, demean your marks. So I have chosen for the first.
The first topic was क्या भारत फिर से सोने की चिड़िया बन सकता है। तो you could have used many great quotations, views and rumours भी इसमें आप यूज़ कर सकते हो, क्योंकि डेली हम लोग इंडिया के टॉपिक पे डिस्कस करते ही रहते हैं कुछ ना कुछ। And if you are a preparing aspirant तो आपके पास डेटा भी होना चाहिए। So that's it. Just use that historical topic instead of a tricky one. The tricky was eight hours of sleep, eight hours of college and what to do in the rest eight hours. Time management पे था ये पूरा। तो इसके तो मल्टीपल ट्रिकी आंसर्स बनेंगे ही और काफ़ी सारे लोग इसको ट्राई करेंगे। So that was a good choice. I think you tried very well. And that's all for Balaji interview prep. I hope you also do your best. Thank you for the interview.